हेलो दोस्तों, मैं हूं परविंदर और आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा how to download leads from Facebook ads manager and Meta business suite. तो आज की इस video में आप जानेंगे आप जो फेसबुक लीड्स हैं उनको कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। इसके हमारे पास में दो ऑप्शन अवेलेबल होते हैं। सबसे पहला ऑप्शन है हमारे पास में Facebook Ads Manager का और दूसरा ऑप्शन है फेसबुक मेटा का, जो Meta Business Suite है वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप हम दोनों मेथड को देखते हैं। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही हेल्पफुल वीडियोज़ देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देरी के। सबसे पहले आपको अपने Facebook Ads Manager के अंदर आना है। Facebook Ads Manager को ओपन करने के लिए आप direct Facebook dot com slash ads manager ये यूआरएल आप ओपन कर सकते हैं। उसके बाद में हमारे पास, जैसा कि आपको ऑलरेडी पता है, यहाँ पर तीन लेवल हमारे पास में होते हैं, कैंपेन, एड सेट और एड्स। आपको डायरेक्ट आना है एड्स के ऊपर। जैसे ही आप एड्स के ऊपर आते हैं तो हमारे पास में यहाँ पर सभी जो भी एड हमने चलाई हैं वो सभी एड यहाँ पर अवेलेबल होंगी। तो जिस भी ऐड की हमें लीड को डाउनलोड करना है, आपको क्या करना है, ये यहाँ पर स्क्रॉलिंग बार है, इस स्क्रॉलिंग बार को आपको राइट साइड में स्क्रॉल करना है। तो यहाँ पर मैं टाइम यहाँ से चेंज करता हूँ, जो भी टाइम हम यहाँ पर चेंज करेंगे तो यहाँ पर कुछ लीड आ रखी है। तो जैसे हम स्क्रॉल करके इसको यहाँ पर आएंगे तो आपके सामने एक रिजल्ट का कॉलम आपको मिलेगा। तो यहाँ पर आपको रिजल्ट के कॉलम के ऊपर ऑन फेसबुक लीड्स, यहाँ पर एक लिंक एक्टिव है, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आपको जो डेट है वो डेट रेंज सेलेक्ट करनी है। उसके बाद में आपको डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आप डेट रेंज सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपको डेट रेंज सेलेक्ट करनी है उसके अकॉर्डिंग। और हम यहाँ पर डाउनलोड बटन के ऊपर क्लिक करते हैं। अब ये हमसे फॉर्मेट पूछ रहा है, हमें किस फॉर्मेट के अंदर जो डाउनलोड है वो करना है, तो सीएसवी फाइल के अंदर करना है या फिर एक्सएलएस फाइल के अंदर। तो हम यहाँ पर एक्सएलएस फाइल के अंदर डाउनलोड करते हैं। जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने डाउनलोड करने का जो ऑप्शन है वो ओपन हो जाता है। और इस फाइल को हम जहाँ पर भी डाउनलोड करेंगे, जैसे मान लीजिए मैं इसको डेस्कटॉप के ऊपर सेव करता हूँ और यहाँ पर हम इसको सेव करते हैं, इस फोल्डर, जिस भी फोल्डर के अंदर हम सेव करेंगे वो यहाँ पर ये डाउनलोड हो जाएगी। अब सिंपल इस फाइल को जिस फोल्डर के अंदर आपने ओपन डाउनलोड की थी वहाँ से आप इसको ओपन कर सकते हैं। अब जो दूसरा तरीका है जो कि Facebook Ads Manager के थ्रू ही है, आपको व्यू चार्ट के ऊपर क्लिक करना है। जो भी ऐड आपको, जिस भी ऐड की आपको लीड डाउनलोड करनी, व्यू चार्ट के ऊपर हम क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हम क्लिक करते हैं व्यू चार्ट के ऊपर तो हमारे सामने ऑप्शन ओपन हो जाते हैं। अब आपको राइट साइड के अंदर सबसे ऊपर ये थ्री डॉट दिखाई देंगे, इनके ऊपर आपको क्लिक करना है और मोर ऑप्शंस के ऊपर जैसे ही हम आते हैं तो यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन अवेलेबल है Download Leads डाटा। आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं। सेम प्रोसेस यहाँ पर आपको फॉलो करना है। अब बात करते हैं कि आप फेसबुक मेटा शूट यानी कि यानी कि जो फेसबुक बिजनेस सूट है, यानी कि मेटा कह लीजिए या फिर आप Facebook Business Suite कह लीजिए, तो उसमें से आप लीड्स को कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपको जो ये हैमबर्गर आइकन है यानी कि मेनू का जो आइकन है इसके ऊपर क्लिक करना है। सारे मेनू हमारे सामने ओपन हो जाएंगे। अब हमारे सामने ये ऑप्शन आता है बिजनेस मैनेज बिजनेसेस के अंडर में हमारे सामने एक ऑप्शन आता है Meta Meta Business Suite. आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने जो Meta Business Suite है वो ओपन हो जाएगा। तो Meta Business Suite एक फेसबुक का ही एक टूल है जिसके अंदर आप काफ़ी सारी चीज़ें मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पर आप शेड्यूलिंग कर सकते हैं, एनालिटिक्स वगैरह, इंसाइट देख सकते हैं और भी काफ़ी सारे ऑप्शन अवेलेबल हैं। तो इसका ट्यूटोरियल मैंने ऑलरेडी बनाया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अब बात करते हैं कि यहाँ से हमें लीड कैसे डाउनलोड करनी है। तो यहाँ से लीड डाउनलोड करने के लिए आपको ऑल टूल्स के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही हम ऑल टूल्स के ऊपर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पर काफ़ी ऑप्शन मिलेंगे। इनको हमें स्क्रॉल करना है और इंस्टेंट फॉर्म, जो इंस्टेंट फॉर्म का ऑप्शन है इसके ऊपर हमें क्लिक करना है। जैसे ही हम इंस्टेंट फॉर्म के ऊपर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने जो फॉर्म है, जो भी हमारा फॉर्म है वो आ जाएगा। और उसके बाद में यहाँ पर लीड्स के साथ, लीड्स वाले कॉलम के अंडर हमें डाउनलोड का बटन मिलता है, इसके ऊपर हमें क्लिक करना है। जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो हम यहाँ पर लीड्स को डाउनलोड कर सकते हैं। अब यहाँ पर क्या है, दो ऑप्शन हमारे पास में अवेलेबल है, डाउनलोड न्यू लीड्स जो कि जीरो है न्यू लीड्स, और यहाँ पर अवेलेबल है हमारे पास में दूसरा option download day by date. तो हम डेट रेंज को सिलेक्ट करेंगे, जो भी डेट रेंज हमें सिलेक्ट करनी है, जिस भी डेट रेंज के हमें डाउनलोड करने हैं उनको हम सिलेक्ट करेंगे और डाउनलोड के ऊपर सिंपल क्लिक करेंगे। सेम वही प्रोसेस फिर से हमें फॉलो करना है। तो ये हमारी जो फाइल है ये यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी और इस डाटा को आप ओपन करके देख सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। ऐसी ही और हेल्पफुल वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।